Hi friends, welcome back to our channel FinHub. I hope आप सब सेफ होंगे और सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो कर रहे हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं LIC की न्यू endowment plan. ये एक प्रोटेक्शंस प्लस सेविंग्स प्लान है। यहाँ पर अगर पॉलिसी होल्डर की पॉलिसी के टाइम डेथ होती है तो उसकी फैमिली को एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी मिलती है और अगर आप पॉलिसी पीरियड पूरा कर लेते हैं तो आपको Maturity benefit मिलता है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पॉलिसी की सारी डिटेल्स और लास्ट में समझेंगे इस पॉलिसी के बेनिफिट्स और प्रीमियम एक एग्जाम्पल के साथ। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहूँगा, ना ही मैं कोई एजेंट हूँ, ना ही मुझे किसी कंपनी से कोई कमीशन मिलता है। मेरा इस वीडियो बनाने का पर्पस है कि आप प्लान्स की सारी डिटेल्स खुद समझें ताकि आप अपने लिए बेस्ट पॉसिबल डिसीजन ले सकें। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल FINHUB को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और जो घंटा आपको स्क्रीन पर दिख रहा है उसे तो बजा ही दीजिए। फ्रेंड्स, ये पॉलिसी है LIC new endowment plan और इसका नंबर है 914। इसे फरवरी 2020 में इंट्रोड्यूस किया गया था। तो आइए बिना किसी देरी के लेते हैं सबसे पहला और important parameter sum assured. Minimum sum assured है वन लाख रुपीस और ये 5000 के गैप्स में अवेलेबल है। जैसे कि आप ले सकते हैं one lakh, one lakh five thousand, one lakh ten thousand. यहाँ पर मैक्सिमम Sum Assured की कोई लिमिट नहीं है। नेक्स्ट पैरामीटर है एज। मिनिमम एंट्री एज है 8 इयर्स, मैक्सिमम एंट्री एज है 55 इयर्स और मैक्सिमम Maturity एज है 75 years, rounded to nearest birthday, यानी कि आप 75 इयर्स 6 मंथ्स तक आपकी फाइनल Maturity डेट हो सकती है। अब बात करते हैं Policy Term की, यानी कि जब भी आप पॉलिसी लेंगे वहाँ से कब तक के लिए पॉलिसी वैलिड है। मिनिमम Policy Term हो सकता है 12 इयर्स और मैक्सिमम हो सकती है 35 इयर्स। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए राम, जिसकी उम्र है 30 साल, उसने एक पॉलिसी ली है और Policy Term रखा है 35 इयर्स, तो उसकी Maturity एज हो गई 30 प्लस 35 यानी 65 साल। तो ये पॉलिसी उसके लिए एप्लीकेबल होगी 30 वर्ष से लेके 65 साल की उम्र तक। अगर इस दौरान उसकी मृत्यु होती है तो उसे Death Benefit मिलेगा और अगर 65 साल वो सरवाइव कर जाता है तो उसके बाद उसे Maturity benefit मिलेगा। तो आइए अब समझते हैं death benefit. Friends, death benefit के टोटल 3 पार्ट होते हैं। पहला होता है Sum Assured, दूसरा होता है रिविजनरी बोनस और तीसरा फाइनल बोनस। Sum Assured हम पॉलिसी लेते टाइम चूज़ करते हैं, ये वो अमाउंट है। फॉर एग्जांपल अगर आपकी पाँच लाख की पॉलिसी है तो Sum Assured हो गया पाँच लाख। रिविजनरी बोनस डिपेंड करता है कि आपने कितने साल का प्रीमियम दिया है। जैसे जैसे पॉलिसी का duration बढ़ता जाएगा ये बोनस ऐड होता जाएगा। इसे हम वीडियो के एंड में एग्जाम्पल के साथ भी समझेंगे। रिविजनरी बोनस का जो परसेंटेज है वो हर साल LIC डिक्लेयर करता है, इसलिए आपका ये बोनस अमाउंट वेरी हो सकता है। और तीसरा कंपोनेंट फाइनल एडिशनल बोनस, ये LIC के प्रॉफिट के ऊपर डिपेंड करता है और इसे भी LIC time to time declare करता रहता है। आइए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए राम ने 30 साल की उम्र में 5 लाख की पॉलिसी ली है और Maturity एज है 65 इयर्स। मान लीजिए 35 साल की उम्र में उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसे Sum Assured 5 लाख का तो मिलेगा ही और 5 साल तक का रिविजनरी बोनस, जिसे हम एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं पचास हज़ार, और फाइनल एडिशनल बोनस उस साल के लिए जो कि LIC के प्रॉफिट के ऊपर डिपेंड करता है, उसे मान लेते हैं एग्जाम्पल के लिए बीस हज़ार। तो राम को कुल पाँच लाख प्लस पचास हज़ार प्लस बीस हज़ार, पाँच लाख सत्तर हज़ार रुपये मिलेंगे। ये बोनस अमाउंट हर साल वेरी होता है और ये नंबर सिर्फ मैंने एग्जाम्पल के लिए लिया है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कुछ Riders की। इस पॉलिसी के साथ पाँच एडिशनल Riders available हैं, बट इसके लिए आपको एडिशनल प्रीमियम देना होगा। पहला राइडर है LIC's accidental death and disability benefit rider. अगर किसी वजह से आपकी डेथ एक्सीडेंट की वजह से होती है या फिर एक्सीडेंट की वजह से डिसेबिलिटी होती है तो आपको एक एडिशनल Sum Assured मिलेगा, जिसे हम एक्सीडेंटल बेनिफिट Sum Assured कहते हैं। अगला राइडर है LIC's accidental benefit rider. ये भी पहले राइडर की तरह ही है, पर यहाँ पे आपको बेनिफिट सिर्फ एक्सीडेंट के लिए ही मिलेगा। आप पहली या दूसरे राइडर में से सिर्फ कोई एक ही राइडर चूज़ कर सकते हैं। तीसरा राइडर है LIC's new term insurance rider. ये एक टर्म प्लान की तरह है। यहाँ पे आपको एडिशनल बेनिफिट मिलेगा अगर पॉलिसी होल्डर की Policy Term के दौरान डेथ हो जाती है, पर Maturity में कोई एडिशनल बेनिफिट नहीं है। चौथा राइडर है LIC's new critical illness benefit rider. अगर पॉलिसी होल्डर को LIC द्वारा डिफाइंड पंद्रह क्रिटिकल इलनेस में से कोई भी क्रिटिकल इलनेस होती है तो क्रिटिकल इलनेस Sum Assured मिल जाएगा। पांचवा और आखिरी राइडर है LIC's premium waiver benefit rider. ये उस केस में एप्लीकेबल है जब पॉलिसी होल्डर और प्रपोजर अलग-अलग है, जैसे कि आप अपने चाइल्ड के लिए पॉलिसी ले सकते हैं और अगर किसी कारणवश प्रपोजर की डेथ हो जाती है तो जो पॉलिसी होल्डर है उसे प्रीमियम नहीं देना होगा।
अभी तक हमने जो भी Riders डिस्कस किए हैं उसका इंडिविजुअल Sum Assured आपके बेसिक पॉलिसी के Sum Assured से ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो कुल मिलाकर आप मैक्सिमम चार Riders ले सकते हैं, क्योंकि पहला और दूसरा इन दोनों में से आप सिर्फ कोई एक ही राइडर ले सकते हैं। मैं सजेस्ट करूंगा टर्म एश्योरेंस राइडर, क्योंकि यहाँ पे एक छोटे एडिशनल प्रीमियम के लिए आपको एक काफ़ी बड़ा additional term insurance Sum Assured मिल जाता है और आपको अलग से टर्म इंश्योरेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं Payment Terms की। यहाँ पर जब तक पॉलिसी रहेगी आपको प्रीमियम कंटिन्यूसली देना होगा और आप चूज़ कर सकते हैं चार मेथड से, ईयरली, हाफ ईयरली, क्वार्टरली या मंथली। और अगर आप ईयरली मोड चूज़ करते हैं तो आपको टू परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और अगर हाफ ईयरली करेंगे तो वन परसेंट का। मंथली और क्वार्टरली में कोई डिस्काउंट नहीं है। नेक्स्ट फीचर है ग्रेस पीरियड। अगर आप किसी कारणवश पॉलिसी का प्रीमियम नहीं दे पा रहे हैं और आपका पेमेंट मोड है ईयरली, हाफ ईयरली या फिर क्वार्टरली, तो आपको एडिशनल थर्टी डेज़ का टाइम मिलेगा और इस दौरान आपकी पॉलिसी लैप्स नहीं होगी। और अगर आप मंथली प्रीमियम पे करते हैं तो आपको फिफ्टीन डेज़ का ग्रेस पीरियड मिलेगा। अब बात करते हैं, मान लीजिए आप अभी तक प्रीमियम दे रहे थे बट किसी कारणवश आगे नहीं दे पा रहे हैं तो क्या होगा। अगर आपने दो साल से कम का प्रीमियम पे किया है अभी तक तो आपकी पॉलिसी लैप्स हो जाएगी और कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। पर अगर आपने दो साल से ज़्यादा का प्रीमियम दिया है तो कई बेनिफिट्स अवेलेबल हैं, जिसे हम कहते हैं पेड अप वैल्यू। तो आइए समझते हैं इसे। पहला बेनिफिट है Sum Assured on death. यहाँ पर मान लीजिए आपकी पॉलिसी ओरिजिनली दस साल की थी पर आपने छः साल तक ही प्रीमियम पे किया, तो जो आपको Sum Assured on death मिलेगा वो उसी प्रपोर्शन से कम हो जाएगा जहाँ तक आपने प्रीमियम पे किया है। यहाँ पर आपने छः साल का किया है जो कि है सिक्सटी परसेंट ऑफ टोटल, तो आपका Sum Assured on death भी sixty percent of total basic Sum Assured हो जाएगा। पर आपकी Policy Term में कोई चेंज नहीं होगा, यानी कि ये बेनिफिट आपको दस साल तक के लिए ही रहेगा जो कि ओरिजिनल Policy Term थी। और आपने जितने भी टाइम का प्रीमियम दिया है उस पर एप्लीकेबल सिंपल रिविजनरी बोनस भी मिलेगा, पर यहाँ पर आपको फाइनल एडिशनल बोनस नहीं मिलेगा। इसी तरीके से जब आपकी Maturity एज आ जाती है तो आपको Sum Assured on Maturity मिलेगा, जो कि कैलकुलेट होगा जैसे हमने Sum Assured on death calculate किया है। फ्रेंड्स, अगला फीचर है रिवाइवल का। अगर आप रिवाइव करना चाहते हैं तो आपके पास ये भी ऑप्शन अवेलेबल है और इसे आप यूज़ कर सकते हैं पाँच साल बाद तक, जब से आपने पॉलिसी प्रीमियम पे करना बंद किया है। पर जब भी आप रिवाइव करेंगे तो आपको पुराने सारे प्रीमियम एक ही बार में देने होंगे और उसका इंटरेस्ट भी देना होगा। फ्रेंड्स, नेक्स्ट फीचर है सरेंडर। अगर आपने दो साल से ज़्यादा का प्रीमियम पे किया है तो आपके पास सरेंडर का भी ऑप्शन अवेलेबल है।
पर यहाँ पर आपको जो अमाउंट वापस मिलेगा वो काफ़ी कम होगा। इसीलिए मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर आप पॉलिसी प्रीमियम और नहीं पे करना चाहते हैं तो सरेंडर मत करिए। पर अभी तक आपने जो भी प्रीमियम पे किया है उसका बेनिफिट आप पेड अप वैल्यू में ले सकते हैं, जो कि आपको डेथ या फिर Maturity के बाद मिलेगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं टैक्सेस की। आप जो भी प्रीमियम देते हैं उसमें आपको एटीसी का बेनिफिट मिलेगा और जो भी Maturity या Death Benefit होगा उसमें भी टैक्स एग्जम्पशन मिलेगा सेक्शन टेन डी के अंडर में। फ्रेंड्स, नेक्स्ट बात करते हैं सेटलमेंट ऑप्शन की। यहाँ पर पॉलिसी होल्डर के पास ऑप्शन है चूज़ करने का कि नॉमिनी को पेमेंट कैसे होगी। वो चाहे तो लमसम में भी हो सकती है या फिर इक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट में हो सकती है, जो कि फाइव, टेन या फिफ्टीन ईयर्स तक के लिए अवेलेबल है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं पॉलिसी की एक एक्सक्लूजन के बारे में बताना चाहूँगा, जो कि है सुसाइड। अगर आप पॉलिसी लेने के विद इन ट्वेल्व मंथ सुसाइड करते हैं तो कोई भी बेनिफिट एप्लीकेबल नहीं होगा और जो भी प्रीमियम अभी तक दिया है उसका एटी परसेंट वापस मिल जाएगा नॉमिनी को। फ्रेंड्स, आइए अब आगे बढ़ते हैं और अभी तक हमने जो भी समझा उसे एक एग्जाम्पल के साथ देखते हैं। मान लीजिए राम तीस साल की उम्र में पॉलिसी लेता है और Maturity एज है 65 इयर्स, तो यानी कि Policy Term हुआ 35 इयर्स का और Sum Assured रखा है 5 लैक्स का। अगर वो एनुअलाइज प्रीमियम चूज करता है तो उसे पर ईयर देना होगा 12,906 विदाउट जीएसटी और जैसे ही वो पॉलिसी लेता है तो उसे Death Benefit का कवरेज मिलना शुरू हो जाएगा और हर एक साल पॉलिसी के Sum Assured में एक रिविजनरी बोनस ऐड होता जाएगा। मान लीजिए किसी कारणवश पाँच साल बाद राम की डेथ हो जाती है तो उसने पाँच साल तक प्रीमियम दिया है sixty four thousand five hundred and thirty. इस केस में उसको Death Benefit फाइव लाख का मिलेगा और साथ ही में रिविजनरी बोनस जो कि डिपेंड करेगा उस टाइम के रेट के ऊपर। मान लेते हैं अगर ये फोर परसेंट है तो ये होगा twenty eight thousand seven hundred and fifty और अगर ये एट परसेंट है तो ये होगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो फोर परसेंट के केस में उसको टोटल अमाउंट मिलेगा five lakh twenty eight thousand seven hundred and fifty और इसके ऊपर एडिशनली ऐड हो जाएगा फाइनल एडिशनल बोनस जो कि उस टाइम पे LIC के प्रॉफिट के ऊपर डिपेंड करेगा। और अगर रिविजनरी बोनस होता है एट परसेंट तो ये अमाउंट हो जाएगा five lakh and seventy five thousand और एडिशनली फाइनल एडिशनल बोनस। ये जो रिविजनरी बोनस है ये टाइम टू टाइम LIC इसका परसेंटेज डिसाइड करती है। मैंने ये आपको दो सिनेरियो बताए हैं, पर एग्जैक्ट अमाउंट डिपेंड करता है LIC के बोनस परसेंटेज के ऊपर। अब मान लीजिए राम पूरा Policy Term सर्वाइव करता है तो उसे पैंसठ साल की उम्र में Maturity अमाउंट मिलेगा। इन पैंतीस सालों में उसने टोटल प्रीमियम दिया होगा four lakh fifty one thousand seven hundred and ten और Maturity अमाउंट में तीन चीज़ें होंगी। पहला होगा Sum Assured जो कि होगा फाइव लाख, दूसरा होगा रिविजनरी बोनस। अगर इसे हम चार परसेंट मान लेते हैं तो ये अमाउंट आ जाएगा दो लाख एक हज़ार और यही अगर बढ़कर आठ परसेंट तक हो जाता है तो ये बोनस होगा five lakh twenty five thousand. तो पहले केस में टोटल अमाउंट मिलेगा seven lakh one thousand two hundred and fifty और दूसरे केस में जहां बोनस है five lakh twenty five thousand उसे मिलेगा ten lakh twenty five thousand. तो ये अमाउंट तो मिलेगा ही और अगर साथ में कुछ एफ ए बी यानी फाइनल एडिशनल बोनस एप्लीकेबल होगा तो वो भी मिलेगा। फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं किसी और प्लान की डिटेल्स जानना तो कमेंट सेक्शन पर ज़रूर डालिए और जाने से पहले हमारे चैनल FINHUB को ज़रूर लाइक करिए और जो घंटा आपको स्क्रीन पर दिख रहा है उसे भी बजा दीजिए ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। Thank you and stay healthy.